बेंट्स हाव यू आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ आहां गर में आसान इसे डेकोरेटेड डिया कैसे बना सकते हैं आप डेकोरेटेड डिया भी बोल सकते हूँ या उरली भी बोल सकते हूँ सो नाव लेट स्टार्टेड प्रोस्टिजर इस डिय वाल मैं इस पॉट को और ये सब दिये को गोल्डन स्प्रे करूं जी अल्रड़ी इसके ऊपर मैंने एक कोटिंग कर दिया है बट आम गोंग तो वन्मोर कोटिंग यह हमारा स्प्रे होके रेडी हो गया पॉट नाव टू डेकोरेट इड मेरे पास यह पैचीज है वो में स्टिक कर दूँगी विद अल्प आप दी ग्लू यह स्टिक हो गया अभी यह जो दियास है इसे मैं यहां पर स्टिक कर दूँगी यह स्टिक हो गया है अभी हम इसे ट्राइ करने के लिए छोच देंगे थोड़े टाइम फिर इसे आगे डेकोरेट करेंगे विद दियास अट फ्लावर्स तो यह हमारा decorated dia बनके ready हो गया आप dia बोल सकते हो या उरली बोल सकते हो इसके अंदर मैंने पानी डाला है और artificial flowers डाले हैं अगर आपके बास fresh flowers है तो वो भी आप डाल सकते हो और मैंने इसके अंदर candles रख दी है floating candles और यहाँ पे मैंने कौतम बुद्धा का एक स्टेचुता मेरे पास वो रख दिया है सो ओर आल देखे कितना beautiful लग रहा है तो इस दीवाली आप भी आपके गर को कुछ इस तरह सजाए और जस्ट लेट मी नो हाव इस आपको यह कैसे लगा और विस्यो अल अपकी नवाली इवाली आपके एपको जिस्सक्राइड एफ यह रूट यह राट जाए झाल झाल झाल